राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपका JYOTISH DHARAM चैनल पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे मकर राशि के अक्टूबर माह के राशिफल के बारे में। मित्रों, हम आपको कुंडली के सभी भावों के अनुसार राशिफल बताएंगे और साथ ही बताएंगे इस महीने के शुभ और अशुभ दिन। सबसे पहले जानते हैं इस महीने ग्रहों का गोचर क्या रहेगा। 9 अक्टूबर से गुरु पंचम भाव में वक्री रहेंगे। 10 अक्टूबर से बुध दशम भाव में रहेंगे। 13 अक्टूबर से शुक्र एकादश भाव में रहेंगे। 17 अक्टूबर से सूर्य दशम भाव में रहेंगे। 20 अक्टूबर से मंगल सप्तम भाव में रहेंगे। 29 अक्टूबर से बुध एकादश भाव में रहेंगे। मकर राशि शनि प्रधान राशि का अक्टूबर माह का राशिफल। प्रथम भाव, यह भाव आपके आत्मविश्वास और मान सम्मान का है। आप पर साढ़े साती का अंतिम प्रवास चल रहा है। प्रथम भाव के अधिपति शनि द्वितीय भाव में गोचर कर रहे हैं। आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ते रहें। आपके सभी निर्णय सभी साबित होंगे। नौकरी व्यापार में सफलता मिलेगी। रोजगार की समस्या दूर होगी। व्यापार की बाधाएं दूर होंगी। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। द्वितीय भाव, यह भाव आपके धन, वाणी और परिवार का है। द्वितीय भाव में शनिदेव कुंभ राशि में गोचर कर रहे हैं। आर्थिक स्थिति में धीरे धीरे सुधार होगा। वाणी की मधुरता बनाए रखें। रुका धन प्रयास से वापस मिल जाएगा। परिवार का सहयोग प्राप्त होगा। तृतीय भाव, यह भाव पराक्रम का है। पराक्रम भाव में गुरु राशि स्थान में राहु गोचर कर रहा है। आपके पराक्रम पुरुषार्थ में वृद्धि होगी। यात्रा के दौरान अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। सकारात्मक ऊर्जा के साथ काम पर ध्यान दें। नौकरी में प्रमोशन की बाधा दूर होगी। भाई बहन मित्रों के साथ मतभेद से बचें। चतुर्थ भाव, यह भाव भूमि, भवन, वाहन और माता का है। चतुर्थ भाव के अधिपति छठवें भाव में गोचर कर रहे हैं।
प्रॉपर्टी के मामलों में जल्दबाजी से बचें। नई प्रॉपर्टी खरीदने में अपना बजट न बढ़ाएं। कर्ज लेने की स्थिति से बचें। कमीशन के काम से लाभ होगा। माता के स्वास्थ्य में सुधार होगा। पंचम भाव, यह भाव धन लाभ, विद्या, संतान और प्रेम संबंधों का है। पंचम भाव में शुक्र राशि स्थान में देवगुरु गोचर कर रहे हैं। स्टॉक मार्केट में सफलता के योग बनेंगे। शेयर बाजार में लंबे समय के निवेश से लाभ होगा। संतान पक्ष से शुभ समाचार मिलेगा। विद्यार्थियों को सफलता मिलेगी। प्रेम संबंध मधुर होंगे। छठवां भाव, यह भाव रोग, ऋण और शत्रुओं का है। छठे भाव में मिथुन राशि में मंगल देव गोचर कर रहे हैं। व्यर्थ के खर्चों पर नियंत्रण रखें। कर्ज लेने की स्थिति से बचें। हड्डियों और नसों से संबंधित परेशानी हो सकती है। शत्रुओं से वाद विवाद की स्थिति से बचें। सप्तम भाव, यह भाव जीवन साथी और व्यापार का है। राहु का दृष्टि संबंध है। जीवन साथी पर अनावश्यक शक करने से बचें। जीवन साथी के साथ मतभेद हो सकते हैं। व्यापार में धीरे धीरे लाभ होगा। व्यापार में अभी नई साझेदारी से बचें। अष्टम भाव, यह भाव विदेश और रिसर्च के मामलों का है। अष्टम भाव के अधिपति सूर्य नवम भाव में गोचर कर रहे हैं। विदेश संबंधी मामलों में तेजी आएगी। रिसर्च से जुड़े लोगों को सफलता मिलेगी। नवम भाव, यह भाव भाग्य, धर्म और उच्च शिक्षा का है। नवम भाव में कन्या राशि में सूर्य और केतु गोचर कर रहे हैं। भाग्य का साथ मिलेगा। धर्म कर्म के कार्यों में मन लगेगा। उच्च शिक्षा के छात्रों को सफलता मिलेगी। दशम भाव, यह भाव कर्म और पिता का है। शुक्र राशि में बुध गोचर कर रहा है। नौकरी में सफलता मिलेगी। नई नौकरी का प्रस्ताव मिल सकता है। व्यापार में लाभ के नए अवसर प्राप्त होंगे। पिता की बात मानकर आगे बढ़े। एकादश भाव, यह भाव लाभ का है।
एकादश भाव में शुक्र गोचर कर रहा है। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। धैर्य बनाकर कर्म क्षेत्र पर लगे रहें। द्वादश भाव यह भाव व्यय, विदेश और कोर्ट कचहरी के मामलों का है। द्वादश भाव के अधिपति गुरु पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। व्यर्थ के खर्चों पर नियंत्रण रखें। विदेश से लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। कोर्ट कचहरी के मामलों में सफलता मिलेगी। अब बताएंगे इस महीने के शुभ दिन जिनमें आप अपना कोई विशेष कार्य कर सकते हैं। शुभ तारीख दो, तीन, सात, आठ, तेरह, चौदह, पंद्रह, बीस, इक्कीस, उनतीस, तीस। अब बात करेंगे अशुभ दिनों की जिनमें आपको संभल कर रहना होगा। वाहन सावधानी से चलाएं, विवाद से बचें, धन के लेन देन में सावधानी रखें। अशुभ तारीख एक, नौ, दस, अठारह, उन्नीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस। आइए जानते हैं कुछ सरल उपाय जिसे करके आप अपने अक्टूबर माह को और भी शुभ फलदायी बना सकते हैं। हर दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। शनिवार को शनिदेव की उपासना करें। गरीबों को खिचड़ी का दान करें। ये था मकर राशि के जातकों का अक्टूबर माह का राशिफल। ज्योतिष और धर्म से जुड़े वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। राधे राधे।